नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है और दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपोर्टेट एंड फाइडियमत होनी वाल है क्योंकि दोस्तों आज के सुड़ियो में मैं आपको बताने हो लेकि कमल के अप्लिकेशन के बारे में जिस अप्लिकेशन के मलस आप किसी भी प्रकार का बिजनेस या और किसी भी प्रकार की दुकां को बहुती प्रोपेशनल तरीके से फास तरीके से ग्रोग कर सकते है तो दोस्तों आगर उपके पास किसी भी प्रकार का बिजनेस या फिर किसी भी प्रकार का दुकान है तो दोस्ते ह片ं एक रिक्क्वर्प्ष्ट होग्रिए कम इसी वीडिओ को शुरूमायच लेकर लाजसा जुरूर देखते रहें ताकि आपको इस आप प्लेकेशन चर्चांट के बारे में सारी क सारी इंफर्मेशन देखने को मिल सके हैं तो चलय लें वीडियो स्टाट करते हैं तो दोस्त आपकी दुकान को और उपने बिसनिस को एक एक है अपलिकीशन आप में स्टाट नाव में Wings Business Builder तो दोस्त आप्लिकेशन आपको प्ले स्टोर 10 पर फ्रीली एवियलीबल यह फिर अगर पो इदर आडिस नाम नेरेस नाम टाल के सब्सक्राइब करनाए सबीट करना है सबूर करना है चीजे सब्सक्राइब सब्सक्स 1 और सब्सक्राइब 32 तो कुछ आपर settings मिल जाते हैं अपने application के अपर जो settings है settings भी manage कर सकता है जो बेपने दुकान या मतलब की जो बिजनस है उस business के पर जो profile फोटो भी add कर सकते है तो application यह आपर नाम दे सकते हैं पर मैंने कुछ आपने store का नाम रखा है general store और यह आप पर दे सकते हैं अपने अपन की category यह आपर category को set कर लिए उसके बाद सबसे first option के बारे में बात करेंगे जो कि आपर first option दे सकते add customer तो दोस्ता add customer पर click वी कवरी यापर दे सेता customer का नाम है तो जितने सारे आपको customer add कर सकते हैं साथ अगर पुछ नया customer सब्सक्राइब कर सकते हैं यह फिर फोस के अंदर जितने सारे context में कुछ आपर नमबर आगर आपको select करना चाहते थो दोस्ता नमर को select कर सकते हैं तो दोस्ता second option देख सेता है जो कि customers list मतलब कि अपने phones के अंदर मतलब कि application के अंदर business में या फिर दोकन में जितने सारी customers को add किये सारी customers को पासने से देख सकते हैं जैसे कि मैंने customer के अपर add किया तो उस प्रकर से अपर देख सेते customer list में उसके अपर नाम शो हो रहा है उसके अपर दोस्तों तीसरा function देख सेता है जो कि है sell अगर अपने किसी भी customer को sell करना चाहते है कुछ products तो उसकी अपर list भी add कर सकते हैं for example किसी भी customer का अगर को किसी भी प्रकर की product sell करना तो आपर सारी सारी information फिलप कर सकते हैं जैसे कि उसका contact number के बाद जो भी अपना amount फिलप करने के बाद सारी information एड़ कर सकते हैं lifestyle उसके बाद उसके बाद कुछ hair spa एंसलों उसके बाद जिम है तो जो भी category का coupon क्रेट कर सकते हैं एंड coupon किसी एक customer या पर किसी particular customer के लिए आसने से बाद कर सकते हैं उसके बाद दोस्ट आप किसी भी template पर क्लिक करके देखेंगे तो आपर template पर क्लिक करेंगे बाद जो भी heading line है मतलब की title से उसके बाद डिसकाउंट का title डालना है उसके बाद description रखना है प्रिवी पर क्लिक करेंगे बाद आपको इसके बाद विलेडिटी सेट करें मतलब कि कितने दिन तक जो coupon उसके बाद रखना है तो इस प्रकर से सारे सारे information फिलिप करने बाद आसने से आपर coupon क्रेट कर सकते हैं और साथ हैं अगर आपको इसका वीडियो डेमो देखना है त तो खुद के अपर जो टेंपलेट से मतलब कि खुद का आसनी से आपर जो coupon ने डिजन कर सकते हैं डिजन करने के साथ सारे सारे सरी information मतलब की hidden line description सारी सारी information फिलिप करेंगे बाद आप अपने अपर store के लिए एक अच्छा-कासा coupon डिजन कर सकते हैं डिसकांट का coupon तो इस प coupon की category थी उसी तरसे offer के भी आपको कुछ अपर different different types की category देखने को मल जाते हैं तो अपको add offer offer क्लिक कर देना है तो अपको जो भी photo चाहिए यापर design के लिए photo ले सकते है background design कर सकते हैं जो आपनो template चाहिए उसी तरसे add offer offer क्लिक करे बाद जो अपना photo चाहिए photo select कर लिजे और ज सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसे कि मैंने बता था कि कुछ आपको template भी मिल जाते हैं जैसे कि उफर देसे तापको different category के आपको templates भी इस offer के function में सारी सरा को option देखने को मिल जाते हैं तो अपने store के पासन से आपर offer set कर सकते हैं उसका नेक्स्ट फंक्शन देसे जो कि है group का functions म अगर अपने किसी भी customer का group create करना चाहते हैं मतलब कि sell का अलग उसके बाद coupons का अलग या फिर offer का अलग group करेट करना चाहते हैं तो उसके पर particular group create कर सकते हैं जितने सारे members मतलब की customer add कर सकते हैं तो दोस्तों इस group functions के मैंस अपने different customer के आपर आसनी से sort out कर सकते हैं उसका नेक् points मतलब कि अगर आपके customer के पास जितने सारे points है तो उससारे points का पासनी से redeem करके दे सकते हैं तो दोस्तों या पर दे सकते हैं जैसके मैं बताने चाहूंगे या पर application में लोयाइल्टी रख सकते हैं मतलब कि अपने दुकान के लिए बिजनस के लिए loyalty program भी सेट कर सकते हैं ज दोस्तों इस प्रकर से जो लोयाइल्टी का program से अपने points का program से अपने पर store के लिए या फिर अपने बिजनस के लिए पर set कर सकते हैं और नीची के तरह से आपको कुछ posters मिल जाते हैं मतलब कि पॉइंट से कितने points spent करेंगे बाद आपको कितना discount मिल जागव या पर set कर सकते ह तो दोस्तों जैसे कि मैंने बता था अपने store के पर poster मतलब की offer का poster design कर सकते हैं और अगर खुद का design करना है तो इमेजरे सेट कर सकते यह फिर निच्ट देख सकते आपने टेम्पलेट पर जाने के बाद उसके अपर बाद में कर सकते हैं मतलब कि कितना परसन मतलब कि कितना प्रच्ट ऑप्शन देशाथ है जो कि सेंड एसमेस तो कस्टमर मतलब कि अगर कोई भी फेस्टिवल सेजन आने वाला है मतलब अपनी स्टोर के अंदर कुसे भी प्रकर के कुछ कुछ इंफर्मेशन है और आप चाते हैं आपने कस्टमर को याा फिर किसे है क्सेंड करना है तो कलिक करनी batter contactлов कर सब्सक्ट अलगए कंडुर्य से जो कि आफनी के ऐसेमेस का फीचर मल जाता है जो अपनी customer के लिए SMS send करने के लिए फाइदे मन्द होता है तो दूसर इस परकर सापको different types के functions मिल जाते हैं अपनी business के लिए फिर अपनी store को professional तरिके से grow करने के लिए उसका बद दूसर आपर बात करेंगे 3 line पर click करके देखेंगे तो 3 line पर click करने बात जैसे के कुछ account की summary या आपर account की summary भी check करके सकते हैं तो आपने या पर business या फिर store के सारे के सारे अपनी transactions उसके आपर account की summary चेक कर सकते हैं उसके बद दूसरे आपर दे सकते registered transaction कितने सारे recent transaction किये गए हैं और साथ हम दोसरे आपको कुछ different different types के video demos भी देखने को मल जाते हैं English language में and Hindi language में तो अगर आप first time या पर application को चला रहे हैं तो आपर different different types के video demos भी देखने को मल जाएंगे वीडियो demos की मज़से आप सारे की सारे application के आपर information सीख सकते हैं इसके बाद और भी कुछ आपको चीज़े देखने को मल जाते हैं जैसे कि आप आसानी से आपर webpage design कर सकते हैं तो जो भी अपना store है जो भी अपना business है उसी आपर business का आसानी से आपर web page design कर सकते हैं इस वेब पेज को पासनी से आपर social media पर share कर सकते हैं जैसे कि WhatsApp, Facebook, Twitter तो इस प्रकर से वेब पेज को बहुती फास तरके से professional level पर अगर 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 को ग्रो करना है तो इस application के मल से वहुती फास तरके से ग्रो कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको नीचे description में लिंक देदूगा WhatsApp आसा इस application को यूज़ कर सकते हैं उसको install कर सकते हैं और आज अपने business को ग्रो करने के लिए इस application को यूज़ करना स्टार्ट कर लिजें तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बस इसी strongly application के बारे में बात करें वाला था विंग्स business builder application के बारे में तो दोस्तों मेरे वडियो पसंद आए तो लाइक करो शेर करो अपने दोस्तों के साथ और फिर में लेंगे कुछ ऐसे ही इंट्रेस्टेंग वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू बाबाए टेक केर